जय माँ काली दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ आज मैं आपको बताती हूँ, जो बच्चे मुझे कमेंट करते हैं कि दीदी, माता काली के लिए हमारा मन बहुत जागृत होता है, हमारा मन बहुत प्रसन्न होता है, लेकिन उनके स्वरूप को देख के हमको डर लगता है। माँ का स्वरूप हमें बिल्कुल डरा देता है। तो उन्हीं के लिए आज मैं ये जानकारी लेकर के आई हूँ। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें ताकि कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी छूट ना पाए। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि माता काली का जो स्वरूप है ये किसके लिए है और माँ आपके लिए किस रूप में है। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा। तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और अंत में अगर वीडियो आपको पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और कमेंट में माता काली का एक जयकारा भी लगा दीजिए। और हाँ <coughs> कमेंट में आप मुझे और सजेस्ट भी कीजिए आपको और किस बारे में जो है वीडियो चाहिए, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर के आ सकूँ। अभी तो मेरे को जो समझ में आता है मैं आपके लिए वीडियो बनाती हूँ। आगे आप भी मुझे बताइएगा आपको किस बारे में जानकारी चाहिए ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो लेकर के आ सकूँ। तो शुरू करती हूँ आज का वीडियो। देखिए, माता काली के स्वरूप को डरने वाले जो बच्चे हैं वो पहले तो ध्यान से सुन लीजिए। माँ काली का ये स्वरूप है, ये उनके लिए है जो राक्षस हैं, जो दुष्ट हैं। दुष्ट और राक्षसों के लिए माँ ने ये स्वरूप धारण किया हुआ है। माँ ने अपने बच्चों के बचाव में ये रूप धारण किया है। हमारे लिए माँ ने ये रूप धारण किया है। हमारी सुरक्षा के लिए माँ ने ये रूप धारण किया है। ये रूप धारण किया है माँ ने उन तांत्रिकों के लिए जो तांत्रिक माँ को गलत क्रियाओं में चलाते हैं और लोगों का गलत करवाते हैं। हम तो माँ को माँ स्वरूप में पूज रहे हैं, हम लोगों की भलाई कर रहे हैं और हम माँ से जो है कृपा हासिल कर रहे हैं। सिर्फ़ और सिर्फ़ माँ का आशीर्वाद चाहते हैं और कुछ नहीं। तो इस परिस्थिति में माँ हमारा कभी गलत नहीं करेगी। इस परिस्थिति में आपको माँ से डरने की ज़रूरत नहीं है। आप माँ को माँ के नज़रिए से देखिए, आपके अंदर जो ममता बैठी हुई है ना, ये फूट करके झलक करके बाहर आएगी। ये स्वरूप से डरिए ना, ये स्वरूप, ये खुश हो ये स्वरूप को देख करके माँ ने ये स्वरूप जो धारण किया है वो दुष्टों के संहार के लिए किया है, जो इस कलयुग में भी आज भी राक्षसों का कार्य कर रहे हैं। माँ ने ये स्वरूप उनके लिए धारण किया है। जो मातो, माता को वचनों में बाँध करके गलत क्रिया करवा रहे हैं, किसी के ऊपर किसी से चार रुपए लेकर के और दूसरों के ऊपर क्रियाएँ कर रहे हैं, दूसरों का गलत कर रहे हैं, किसी के घर का वंश खत्म कर रहे हैं, किसी के घर में कोई मृत्यु कर रहे हैं, किसी के घर में कोई किसी को प्रताड़ित कर रहे हैं, इन शक्तियों द्वारा, इन तंत्र क्रियाओं द्वारा माँ ने उनके लिए स्वरूप धारण किया है। और दूसरी चीज़, जो माँ के भक्त हैं, आप भक्त बनो, भगत नहीं। भक्त माँ के जो हैं, उनके ऊपर अगर कोई भगत तांत्रिक क्रिया करता है तो माँ की भक्ति उस क्रिया को वहीं खत्म कर देती है, उसकी क्रिया माँ की माँ के भक्तों तक आ नहीं पाएगी। माँ उस क्रिया को वहीं काट कर फेंक देती है जो माँ के भक्तों के पास आएगी। माँ भक्तों के पास तो आने ही नहीं देती माँ, उससे पहले उस क्रिया को दूर कर देती है। तो उस फिर भी उस माँ से आप डर रहे हो, क्यों डर रहे हो? ये माँ है।
और फिर भी अगर आपको माँ से डर लग रहा है, नहीं आप इनके स्वरूप को देख करके पूजा अर्चा कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी बात बता देती हूँ। अगर माँ के इस स्वरूप से आपको डर लग रहा है तो माँ के सौम्य स्वरूप की आप पूजा करिए। आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, हाँ, आप जो है इंटरनेट पर निकाल करके माँ के स्वरूप की जो है सौम्य स्वरूप की अच्छी अच्छी प्रतिमाएं निकाल लीजिए, उनको आप निकलवाइए, उनको आप जो है फ्रेम में जड़वा करके अपने घर में रखिए, पूजा पाठ करिए। आप ऑर्डर के जरिए माता की जो है कोई सोम स्वरूप की प्रतिमा बनवा लीजिए, उसको आप रखिए। और दूसरा, आप जब जाप करें तब माँ के उस स्वरूप को एक टक देखते हुए माँ को देखते रहिए और पूजा करते रहिए। शुरू में आपको कुछ अजीब सा महसूस होगा, आप करके देखिएगा एक बार। धीरे धीरे जैसे आप माँ को देखते हुए देखते हुए बिल्कुल माँ की आंखों में देखते हुए और आप जाप शुरू कर देना, आपका डर भय खत्म हो जाएगा। माँ के प्रति आपका लगाव, आपका आकर, आपका आकर्षण माँ की तरफ खिंचाव की तरफ बढ़ता चला जाएगा। माँ की तरफ आप खींचते चले जाएंगे, आपका वो डर वहीं खत्म हो जाएगा। आपके मन में फिर वो डर नहीं रहेगा, नहीं आपको कोई गंदे विचार आएंगे। सबसे अच्छी चीज तो अगर माँ के आप आंखों में देख करके जाप करेंगे ना, माँ की प्रतिमा को, माँ के स्वरूप को देखते हुए ध्यान में रखते हुए जाप करेंगे, तो कोई गंदे विचार भी आपके मन में नहीं आएंगे, आपकी पूजा पाठ सफल होगी, कोई गंदे विचार नहीं आएंगे आपके मन में। तो माँ से मत डरिए, माँ के स्वरूप से मत डरिए, सिर्फ माँ याद रखिए कि आप बोल क्या रहे हो। माँ, माता काली, माँ कालका, तो माँ बोल रहे हो ना, तो फिर क्यों डरना? माँ से बच्चे क्यों डरते हैं? आज का युग तो ये है कि माँ को बच्चों से डरना चाहिए, और माँ आप माँ से डर रहे हो तो माँ से ना डरो। माँ को आप अपनी तरफ देखो आकर्षित करने की कोशिश करो, माँ की पूजा पाठ करो, उनको अपनी तरफ बढ़ाओ, उनका आकर्षण बढ़ाओ, उनके मंत्र जाप करो, उनका भोग प्रसाद दो। कुछ नहीं है, नॉर्मल माँ के सामने बैठ जाओ, उनसे बातें करो। कुछ ही दिनों में आपको लगेगा कि आप जो बोल रहे हैं वो माँ आपका जवाब दे रही है, माँ सुन रही है, माँ समझ रही है आप क्या बोल रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, माँ सारी चीजें समझेगी। और यही सारी चीजें अपने जीवन में शामिल कर लीजिए, माँ से आपको डर लगना खत्म हो जाएगा। माँ के सोम स्वरूप को आप अपने ध्यान में रखिए, हमेशा सोते उठते बैठते जागते माँ के स्वरूप से आपका डर खत्म हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आज के इस वीडियो से आपको कोई ना कोई जानकारी जरूर मिली है, कुछ ना कुछ लाभ जरूर हुआ है और कुछ ना कुछ आपके कोई ना कोई प्रश्न का आंसर इस वीडियो के माध्यम से मैं दे पाई हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिए, आगे शेयर कर दीजिए ताकि और भी माँ के लाडलों के पास में ये वीडियो पहुंच सके। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही और जानकारी के साथ। तब तक के लिए सभी को जय मालिकी, हर हर महादेव।